ज़्यादातर लोगों के लिए ट्रैफिक के नियम लाइटों के रंगों की तरह ही सीमित है। उसी तरह उनके लिए सड़क पर खींची गई सफ़ेद और पीली लाइन के रंग भी एक तरह के ही होते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं सड़क पर खींची गई चौड़ी और लंबी लाइनों का क्या मतलब होता है? अगर नहीं तो चलिए जानने की कोशिश करते हैं। लंबी सफ़ेद लाइन। जब भी आप सड़क पर चल रहे हैं तो आपने गौर किया होगा कि एक लंबी सफ़ेद सड़क पर लाइन बीच में खींची होती है, होकर निकलती है। अक्सर बहुत से लोग इसे सड़कों की शोभा समझ लेते हैं, लेकिन इस लाइन का मतलब भी है। अगर सड़कों पर लंबी सफ़ेद लाइन दिखे तो इसका मतलब है कि आप ले लेन बदल कर दूसरी तरफ नहीं जा सकते, आपको एक ही लेन में चलना होगा। टूटी सफ़ेद लाइनें। यदि टूटी सफ़ेद लाइनें इस बात की ओर इशारा करती है कि आप लेन बदल सकते हैं, लेकिन आपके पीछे से आने वाली गाड़ियों पर ध्यान रखना होगा ताकि कोई हादसा ना हो। लंबी पीली लाइन। पीली लंबी लाइन का मतलब है कि आप आसानी से ओवरटेक कर सकते हैं, लेकिन आप इस लाइन को पार करके दूसरी तरफ नहीं जा सकते। हालांकि इस लाइन का मतलब हर राज्य के हिसाब से अलग-अलग होता है। जैसे तेलंगाना में इस लाइन का मतलब है कि वाहन को ओवरटेक नहीं किया जा सकता। दो लंबी पीली लाइन। इन दोनों पीली लाइन में अंतर बहुत कम होता है। अक्सर लोग जल्दबाजी में उस लाइन के ऊपर या फिर उसके बगल में गाड़ी चलाते हैं, लेकिन ऐसा करना गलत है। इस तरह से लाइन का मतलब साफ है कि आप अपनी ही लाइन में चलें। यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर करना बिल्कुल ना भूलिए। Thank you.